नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी बच्चों का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। क्या हाल चाल है सभी के? आप सभी ने देखा होगा कि rrc group d की परीक्षाएं चल रही हैं और उस परीक्षाओं में कुछ ऐसे कंसेप्ट है जिसपे लगातार प्रश्न देखने को मिल रहा है। उसी में से आपके पास एक क्वेश्चन देखने को आ रहा है और ये आर, सिर्फ rrc group d की बात नहीं करेंगे। आप देख रहे हैं 2018 की group d की परीक्षा होती तभी भी पूछा गया था, एनटीपीसी सीबीटी वन की परीक्षा हुई थी तभी भी पूछा गया था और लगातार कई सारी परीक्षाओं में यहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो coordinate geometry का ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके coordinate geometry का और कोई क्वेश्चन आए चाहे ना आए, लेकिन आपको ये वाला क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। अब इसको हम कैसे दो सेकंड में सॉल्व कर पाएंगे वो सारी बातें हम यहां पर देखेंगे। और अगर आपको मजा आएगा तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करिएगा ताकि आपको ऐसे ही बहुत ही शानदार वीडियोस देखने को मिलते रहेंगे। हमसे कह रहा है कोई भी त्रिभुज के तीन निर्देशांक दे रखा होता है, हमसे कहता है ये बताओ इसका एरिया क्या आएगा। अब मैं आपको सबसे पहले तो इस क्वेश्चन का दो तरीका बताता हूं और दोनों तरीके आपको ध्यान में रखने हैं और दोनों में से आप कोई सा भी तरीका लगा देंगे ना तो आपकी परीक्षा में तुरंत जो है वो नंबर बढ़ जाएंगे और आप बेहतरीन तरीके से इस तरह के क्वेश्चन को जो गलत कर रहे हैं उसको सही कर पाएंगे। तीनों निर्देशांक दे रखे होंगे। सबसे पहला जो तरीका होता है ना वो बहुत ही जल्दी लगता है और उसमें यह होता है कि हम किसी भी एक निर्देशांक को जीरो कर दें। अब भैया जीरो कैसे करेंगे किसी भी एक निर्देशांक को, जरा समझो। मुझे सबसे पहले जीरो करने का वहां से फायदा निकलेगा जहां पे माइनस दे रखा हूं मुझे जोड़ना हो। जैसे देखो यहां पे माइनस चार में चार जोड़ दो जीरो, माइनस तीन में तीन जोड़ दो जीरो। तो मैंने क्या किया, चार और तीन जोड़ा है सब में, तो मुझे सब में जोड़ना पड़ेगा कि नहीं जोड़ना पड़ेगा। अब ये तो जीरो हो गया, खत्म हो गया। इसमें जोड़े तो चार एक पांच, तीन दो पांच, इसमें जोड़े तो चार चार आठ और तीन एक चार। अब क्वेश्चन खत्म, अंदर का अंदर मल्टीप्लाई, बाहर का बाहर। तो आठ पंचे चालीस माइनस करेंगे बटे दो, क्योंकि त्रिभुज के एरिया में हाफ बेस इंटू हाइट आता है, यानी इसका आंसर दस आ जाएगा। क्या सबको बात समझ में आई? और ये बहुत पुराना तरीका, ये कैट की किताबों में बहुत सारे जगहों पे ये दे रखा है, ये बहुत पुराना तरीका है, लेकिन आपके पास अभी देखने को मिल रहा है। रीजन ये है क्योंकि यहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं और बच्चे इसमें फंस जाते हैं। तो सबसे पहला तरीका हमें कंसेप्ट में क्या समझ में आया कि हम कोई भी एक निर्देशांक को माइनस कर लेंगे और क्वेश्चंस निकाल लेंगे। चलिए थोड़ा प्रैक्टिस भी कर लेते हैं ताकि हम पूरी तरीके से दिमाग में बैठा पाए और आपको प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी देंगे। जैसे ये पढ़िए क्वेश्चन क्या कहता है, तीन कामा पांच, दूसरा क्या ले रखा है आपके पास, कहता है माइनस दो कामा जीरो, ठीक है, और तीसरा कहता है छह कामा चार। अब मुझे यहां पे जीरो करना किसी भी एक निर्देशांक को, तो मैं कैसे करूंगा? मैं सोचूंगा यार ये जीरो है इसी को कर लो, इसमें दो जोड़ दो तो ये जीरो और ये जीरो पहले से, तो हमने दो और जीरो सब में जोड़ा है तो ये तो जीरो खत्म हो गया। तीन दो पांच, पांच में जीरो जोड़ोगे तो पांच, छह दो आठ और चार में जीरो तो जीरो, अंदर का अंदर मल्टीप्लाई, बाहर का बाहर, आठ पंचे चालीस, यहां पे आपका आएगा चार, चार में जीरो जोड़ोगे तो चार आ गया। आठ पंचे चालीस में से पांच चौका बीस माइनस करो तो सिर्फ बचा बीस बटे दो यानी कि दस।
क्या करना, आठ पंचे चालीस में से हम पांच चौका बीस माइनस कर लेंगे, क्वेश्चन खत्म। तो निर्देशांक ज्यामिति का यह कंसेप्ट हर बार आया भी है और हर बार पूछा भी जाता है। अब क्योंकि होता क्या है ना कि सिर्फ परीक्षा में एक चीज रट के परीक्षा पास नहीं हो सकती है, और अगर हम एक ही चीज रट के चले जाते तो परीक्षा पास हो जाती, तो आज हर कोई बच्चा परीक्षा पास कर लेता। हमें कंसेप्ट भी फोकस करना है कि हम कंसेप्ट से भी कैसे कर पाते हैं। तो कंसेप्ट से बात करेंगे तो हम इस क्वेश्चन को एक और तरीके से कर सकते थे। जब भी कभी मेरे पास त्रिभुज है तब तो हम कर ले रहे हैं, चतुर्भुज वाले क्वेश्चन भी हम आसानी से कर पाए, हम अगर पंचभुज पूछा जाए तो भी कर पाए। ऐसे सभी क्वेश्चंस को करने के लिए दूसरा क्या तरीका हो सकता है जरा समझिए। तो दूसरा तरीका यह आता है कि आपने ऐसे क्वेश्चंस को तो कर लिया, ठीक है, यहां कोई दिक्कत नहीं आया। अब आपको पता है ये त्रिभुज का जो निर्देशांक होगा ये तीन कामा पांच ऐसे होता था, ये माइनस दो कामा जीरो ऐसे होता था, और ये छह कामा चार ऐसे होता है। अब आपको तरीके अगर जानने हैं तो हम इसमें बेसिकली एक काम करेंगे, यहां से शुरुआत करेंगे, सबके एक्स ऑर्डिनेट को ले लेंगे, जैसे तीन माइनस दो छह और फिर वापस आएंगे तो तीन पे, क्योंकि त्रिभुज तो पूरा करोगे ही ना। फिर पांच जीरो, वाई वाला ले रहे हैं चार और ये फिर पांच। अब खत्म, हाफ हमेशा लगता ही लगता है। ऐसे आओ तो प्लस करते जाओ मल्टीप्लाई करके, यानी तीन शून्य शून्य प्लस चार दुनिया आठ, लेकिन माइनस लग गया पहले से ही, प्लस छह पंचे तीस। अब ऐसे जाएंगे तो माइनस करते जाएंगे, माइनस पांच दूनी दस, पहले से माइनस है तो पॉजिटिव में दस, ये जीरो हो गया और ये हो गया चार तिया बारह। अब जोड़ लो भाई साहब, तो तीस और दस चालीस, चालीस आपके पास यहां है, चालीस में से आठ घटाओ बत्तीस, बत्तीस दस बयालीस, बयालीस और दो आपके पास आ गया चौवालीस। एक बार फिर से कर लो, जैसे कहीं भी कोई इशू आ रहा है। आप माइनस करोगे शून्य शून्य माइनस में जीरो, चार तिया बारह, अच्छा ये माइनस में आपके पास बारह आएगा। अब देखो तीस और दस चालीस, माइनस बारह माइनस आठ, माइनस भी आपके पास बीस आया, चालीस में से बीस घटा लो बीस, बीस बटे दो यानी कि दस आ गया। तो क्या करेंगे हम, इधर जाएंगे तो प्लस करते जाएंगे मल्टीप्लाई करके, इधर आएंगे तो माइनस करते जाएंगे मल्टीप्लाई करके। दोनों कंसेप्ट याद होने चाहिए, लेकिन त्रिभुज में हम कैसे जीरो बना सकते हैं वो ज्यादा आसानी से पूछा जाता है। चलिए एक और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हैं, और आप देख रहे हो ये सब क्वेश्चन परीक्षा में आया हुआ। अब देखिए ये एनटीपीसी में आया हुआ था। अब जरा इसकी प्रैक्टिस करें, सोचे यार क्या कर सकते हैं, कैसे इसको जीरो बनाया जाए, एकदम दिमाग लगाएंगे कैसे बना सकते हैं। हम कहेंगे सर इसको एक काम करो, यहां एक जोड़ लो, यहां जीरो तो है ही, तो यहां भी एक जोड़ोगे यहां जीरो तो है ही, यहां भी एक जोड़ोगे यहां तो जीरो है ही। अब ये तो जीरो हो गया, ये क्या आ गया एक और एक दो, जीरो और जीरो जीरो, अगला जीरो और एक एक, एक और जीरो एक, अंदर का अंदर मल्टीप्लाई बाहर का बाहर मल्टीप्लाई, तो दो एक कन्नम दो में से एक एक कन्नम जीरो एक कन्नम जीरो घटा लो बटे दो कर लो, आंसर कितना आ गया ऑप्शन नंबर एक यानी कि सी आ गया। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? तो किसी भी एक हम यहां पे निर्देशांक को जीरो कर लेंगे और क्वेश्चन खत्म कर लेंगे। मान लो सर मुझे ये वाला नहीं लगाना होता, मुझे आप वाला तरीका लगाना होता, ऐसे मैं उठाता सबसे पहले एक्स लिखता, सबके एक्स को माइनस एक, फिर जीरो, फिर वापस आता एक पे, फिर जीरो जीरो एक, फिर जीरो करता, ऐसे मल्टीप्लाई करते जीरो, हाफ आप लगा लेते बाहर, ऐसे मल्टीप्लाई करते जीरो, ऐसे मल्टीप्लाई करते एक एक अन्नम एक, लेकिन माइनस एक आता, ऐसे मल्टीप्लाई करते तो जीरो हो जाता, मत लिखिए।
ज़ीरो एक नम ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, एक एक नम एक, यहाँ पे आपके पास क्या आता? एक एक नम एक, माइनस एक आता। तो माइनस एक माइनस एक, माइनस दो बटे दो, फिर एक आ गया। तो समझ पाए कि नहीं समझ पाए? तो मेरे पास कई सारे तरीके होते हैं किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अब कुछ बच्चे इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकता, हाफ़ और पूरा फॉर्मूला रख ले। कैसे? भाई x one y two minus y three y two, फिर इसका ऐसे करते चले जाएँगे। तो एक बड़ा तरीका हो जाता है। तो हमारे पास जब भी किसी भी ऐसे त्रिभुज में ऑर्डिनेट दे रखा होगा और हमसे कहता है उसका एरिया बताइए, तो बड़ा आसान हो गया। हम किसी भी एक निर्देशांक को ज़ीरो कर लेंगे, जिस चीज़ को उसमें जोड़ेंगे वही हम सबके में जोड़ते चले जाएँगे, फिर जो भी आएगा अंदर से अंदर का मल्टीप्लाई, बाहर से बाहर, क्वेश्चन खत्म। अब एक क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है और इस क्वेश्चन को सभी लोग सॉल्व करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का क्या सही आंसर होगा। जो त्रिभुज है ना, उसके तीनों निर्देशांक दे रखे, तीन पाँच माइनस दो ज़ीरो और छह चार। अब जरा बताइए, मुझे ज़ीरो बताना बनाना है तो क्या मैं इसी को ज़ीरो करूँगा? और मैं कैसे करूँगा? भैया इसमें दो जोड़ दूँगा, खत्म हो गया। तो यहाँ भी दो जोड़ेंगे, यहाँ भी दो जोड़ेंगे। अब कमेंट करके आप बताइएगा कि इसमें से इसका सही आंसर क्या होगा और ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। या इसके अलावा अगर आपको मैथ में कोई और ऐसी वीडियो पे क्वेश्चन चाहिए कंसेप्ट कि भाई इसका कैसे छोटा कंसेप्ट कर सकते हैं, या परीक्षा में सबसे ज्यादा पूछा जा रहा, और ताकि हमारी सारी चीजों में उसमें थोड़ा सहायता हो पाए कि हम किस किस टॉपिक पे वीडियोज बनाए, तो आप जरूर से जरूर कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन पर क्लिक करिएगा। Thank you so much to all of you, thank you so much guys.